Hello guys, welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे दिल्ली और राजस्थान के बीच में ये मैच होने वाला है। कोटला का स्टेडियम होगा फिरोज शाह कोटला, यानी कि अरुण जेटली स्टेडियम। अब जब जब दिल्ली और राजस्थान का मैच हो और कंफ्यूजन ना हो ऐसा मुमकिन ही नहीं है, और कंफ्यूजन तो आपका विकेट कीपिंग सेक्शन से ही शुरू हो जाता है। जैसे हमारे पास ऑप्शन मिल जाता है संजू सैमसन का, जॉश बटलर का, हमारे पास ऑप्शन मिल जाता है ऋषभ पंत का, हमारे पास ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों तीन ट्रम्प प्लेयर का, चाहे वो शे होप हो, अभिषेक पोरेल हो या फिर कुमार, कुमार कुशाग्रा हो। ये छह ऑप्शन में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। मैं एक एक चीजों को क्लैरिटी के साथ बताने की कोशिश करने वाला हूं कि हमें अपना फैंटेसी टीम कैसे बना करके चलना चाहिए। इस मैच में क्या तीनों बड़े विकेट कीपर बैट्समैन के साथ हमें जाना है क्या इस मैच में अगेन, क्योंकि जब जब लास्ट टाइम जब दिल्ली और राजस्थान आमने सामने हुई थी तो यही पिच था, आ, क्या कहते हैं उसको, जहां पर रियान पराग ने आ, बहुत अच्छा नॉक खेला, ऑलमोस्ट 80 प्लस रन बनाए थे। और आखिरी बार दिल्ली कैपिटल की टीम से जेक फ्रेगर मैकगर्क ने भी 80 प्लस रन बनाए थे। तो क्या ये दो इंपॉर्टेंट बैट्समैन आज भी चलने वाले हैं? क्या इस मैच में अगेन बटलर आउट हो सकते हैं? क्योंकि बटलर के सामने कौन होने वाले हैं? कुलदीप यादव, जिनका मैच बहुत खास है। क्या इस मैच में ऋषभ पंत आउट हो सकते हैं? क्योंकि ऋषभ पंत स्पिनर्स के सामने काफी स्ट्रगल किए हैं। ये सब बताने वाला हूं एक एक करके, क्रेडिट के हिसाब से क्या क्या चीजें हो सकती है इन सब चीजों पर बताऊंगा, तो पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। हाँ, आगे बढ़ रहा हूं, मैं भी खो जाऊंगा, आप भी खो जाएंगे, तो वीडियो को लाइक करते हुए आगे बढ़िए। सबसे पहले डिटेल्स पिच रिपोर्ट पे लेके चलता हूं, लेकिन उससे पहले कुछ न्यूज है जो इस मैच में होते हुए दिखेंगे, प्लेइंग इलेवन चेंज होते दिखेंगे। क्या न्यूज है? दिल्ली कैपिटल की टीम में ईशांत शर्मा जो है अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए। डेविड वार्नर के फिटनेस पे अभी भी क्वेश्चन मार्क है। At the time of recording, मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूं, ऑलमोस्ट सुबह के बज रहे हैं छह, साढ़े छह, अभी तक कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। Over the time of period, मतलब जैसे जैसे समय गुजरेगा दिन के बाद, तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट दे दूंगा कि डेविड वार्नर खेलने वाले हैं या नहीं। जैसे ऑफिशियल अपडेट आता है तो, अगर ऑफिशियल अपडेट ना आए मतलब वो नहीं खेलेंगे, लेकिन ईशांत शर्मा खेल सकते हैं। और ईशांत शर्मा जब खेलेंगे और अगर ईशांत शर्मा डेविड वार्नर दोनों खेलेंगे तो डेविड वार्नर खेलेंगे तो फिर यहां पर लिजार्ड विलियम्स नहीं खेलेंगे और तो सीधे सीधे ईशांत शर्मा की जगह टीम में बन जाती है। तो ये सब चीजें हो सकता है इस मैच के अंदर। साथ ही साथ राजस्थान अपना लास्ट प्लेइंग इलेवन के साथ ही जाना चाहे, और लास्ट प्लेइंग इलेवन के साथ वो इसलिए भी जाना चाहेगी क्योंकि यार वो ना टॉप में अभी क्वालिफाई करने के कगार पे है। हाँ, यही है कि राजस्थान जीत करके रैंक वन बनना चाहेगी, लेकिन दिल्ली कैपिटल जो कि केकेआर से अपना मैच हार के आ रही है, हालांकि राजस्थान भी हार के आ रही है, लेकिन वो बहुत क्लोज मुकाबला था, एक रन से हारा था मुकाबला रन आउट होने के वजह से। बावजूद इसके दिल्ली कैपिटल की बहुत कोशिश होगी, उनका होम ग्राउंड है कि वो इस मैच को जीते, क्योंकि यहां से अगर तीन मैच वो जीतती है तो क्वालिफाई कर सकती है। सारी चीजों को देखते हैं। फिलहाल मैचअप कुछ इंपॉर्टेंट है जिसको देखते चलिए। जैसे कि चार बुलेट पॉइंट ध्यान से समझिए जो मैं आपको बताने वाला हूं। आखिरी बार हेड टू हेड में पराग ने चौरासी बनाए थे, एक बहुत बहुत बड़ा मैचअप है ये देखने वाला कि चौरासी रन वो बना करके आ रहे हैं इस मैच में, क्या उसके बल्ले से रन बनने वाले हैं। दूसरा, जेक फ्रेगर मैकगर्क जिनका स्ट्राइक रेट बहुत कमाल का होता है, दो ओवर भी टिक जाएंगे तो वॉइस कैप्टन तक बन सकता है वो बंदा, क्योंकि पंद्रह रन पंद्रह बॉल के अंदर ही फिफ्टी बनाने का दमखम रखते हैं। यही वो पिच था जहां पर केवल थर्टी थर्टी फाइव या थर्टी सेवन बॉल के अंदर एट्टी फोर का पारी उन्होंने खेला था।
केवल पैंतीस सैंतीस बॉल के अंदर, समझ रहे हो आप क्या पोटेंशियल है। साथ ही साथ ट्रेंट बोल्ट पावर प्ले के अंदर सबसे ज्यादा विकेट लेने में सफल हो पाए हैं, सात विकेट। और संदीप शर्मा भी खेलने वाले ट्रेंट बोल्ट के साथ में, तो संदीप और ट्रेंट बोल्ट में हम किसे लेके जाएंगे? क्या संदीप को विकेट मिलेगा पावर प्ले में, क्या ट्रेंट बोल्ट को मिलेगा? उसके बाद दोस्तों युजवेंद्र चहल को देखेंगे तो मिडिल ओवर में आकर के बहुत बढ़िया बॉलिंग करते हैं, आईपीएल के हिस्ट्री में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी है, लेकिन आखिरी मैच में बहुत बढ़िया पिटाई होगी। इस मैच में क्या टारगेट करेंगे दिल्ली के बैट्समैन यूजी चहल को, देखने वाला मैच रहेगा। तो चलिए सारी चीजें आपको बताता शुरू करता हूं, बताना शुरू करता हूं। ये पिच ऐसा रहा है जहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ही जीती है। तीन मैच हुए हैं अभी तक और तीनों के तीनों मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है। और जैसा कि मैंने बताया आपको, ऋषभ पंत जो है ना स्पिन के सामने काफी स्ट्रगल करते हैं और इस बार चार मरतबा आउट हो चुके हैं लेग स्पिन के सामने। बहुत कंप्लीट मैचअप रहेगा जो देखने वाला रहेगा। अब आगे बढ़ रहा हूं दोस्तों और आपको डिटेल पिच रिपोर्ट पे लेके चलता हूं जहां आपको सारी चीजें समझाऊंगा। लेकिन आज इस वीडियो में आपको फिर से एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट खेलने का ऑफर देने वाला हूं, यानी कि जहां फोर्टी नाइन रुपए लगाओगे पांच मेगा कॉन्टेस्ट का मतलब टू फिफ्टी रुपीज लग जाएंगे, लेकिन आप केवल और केवल उसको एक रुपए के पर मेगा कॉन्टेस्ट के हिसाब से खेल सकते हैं। बस पूरी वीडियो देखते जाइए, आपको ये ऑफर मैं समझा दूंगा कि कैसा आप वो खेल सकते हैं, और वो भी मेगा कॉन्टेस्ट जहां पर शुरुआत ही एक करोड़ से प्राइस होता है। डिटेल जो पिच रिपोर्ट हम समझेंगे ना, उसके बाद ईशांत शर्मा, डेविड वार्नर, इन सबको रख करके जो प्लेइंग इलेवन बनेगा वो प्लेइंग इलेवन हम समझाएंगे आपको पिच बिहेवियर के अकॉर्डिंग। उसके बाद देखेंगे एक टीम के बैट्समैन का दूसरे टीम के बॉलर के साथ में मैचअप, ताकि कौन वो इंपॉर्टेंट मैचअप है जो वर्क करता दिखेगा। ऐसा नहीं कि मतलब मान लो आ, कोई ओपनर बैट्समैन है जो यूजी चहल के बॉल पे स्ट्रगल करते हैं, वो मैचअप लेकर के हम आपको देंगे, ऐसा नहीं। मिडिल ओवर के बैट्समैन यूजी चहल वाला मैचअप काम आता है, यही चीज देखना है। ओपनिंग बॉलर हो गए, पावर प्ले के बॉलर है और ओपनिंग बैट्समैन है, तब मैचअप है तो काम आता है। ये सब हम चीज आपको बताने वाले हैं। सात से आठ प्लेयर, मोस्टली सात आठ प्लेयर आप मान के चलिए, जिनको कहूंगा आपको कि ड्रॉप करके चलिए, रिस्क लेके चलिए। दो ऐसे प्लेयर जिनको एक साथ आपको नहीं लेना, ये सब बताने वाला हूं। हाँ, एक चीज ध्यान देना, हमारी वीडियो दोस्तों कई बार यूट्यूब आपके पास डायरेक्ट नहीं भेजेगा, तो सर्च करके वीडियो देखा करिए। Logical fantasy trick YouTube channel या फिर logical fantasy trick today match, आपको हमारी वीडियो दिख जाएगी, देख लीजिए। या फिर सबसे आसान तरीका, बहुत कम लोग चैनल को सब्सक्राइब करके देखते हैं, सौ में से केवल पैंतीस लोग, बाकी पैंसठ लोग बिना सब्सक्राइब किए देखते हैं। अच्छी बात है, बट सब्सक्राइब करके रखोगे तो फोन में आपके डायरेक्ट नोटिफिकेशन जाएगा। ध्यान से समझिए, जो मिस्टेक्स है उससे हमें लर्निंग लेना है और अगले मैच में उसको इंप्लीमेंट करना है, यहीं से होती है। कहते हैं ना कि लर्न अप्लाई, लर्न अप्लाई, ये चीज है, और रिपीट, ये काम करते चलिए। अरुण जेटली का स्टेडियम है जो वेन्यू इस बार तीन मैच हुए हैं, तीन के तीन मैच में सभी इनिंग के अंदर आप देखोगे तो 200 प्लस स्कोर बने हैं। यहां देखिए दो सौ सत्तावन, दो सौ सैंतालीस, दो सौ चौबीस, दो सौ बीस, दो सौ छियासठ, केवल एक मैच में आपको 199 बनता दिखा, यानी कि रन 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 ही बन रहे हैं, अच्छे खासे रन बनते दिख रहे हैं। पेसर और स्पिनर्स में लास्ट मैच में तो ज्यादा पेसर्स को मिला, लेकिन उससे पहले सभी दोनों के दोनों मैच में स्पिनर्स ने ज्यादा विकेट निकाले। तीन चार ऑप्शन स्पिनर का बहुत अच्छा है। कौन है? अक्षर पटेल है, कुलदीप यादव है, युजवेंद्र चहल है, हम और रविचंद्रन अश्विन है। इन चारों में से आपको दो या तीन प्लेयर ड्रीम टीम में इजीली आते दिखेंगे। अश्विन का ऑप्शन तो उतना बढ़िया नहीं बनता है, लेकिन कुलदीप, चहल और अक्षर पटेल दो तीन प्लेयर डेफिनेटली आप, आपको आते दिखाई देंगे। खैर जो बैट्समैन है, यहां से जो रन बन रहा है उसमें कोई ना कोई बैट्समैन जो है ना वो कैप्टन, वाइस कैप्टन बन जा रहा है। कैसे? ध्यान से देखिए, दोनों तीनों मैच के ड्रीम टीम को देखेंगे तो यहां पर जेक फ्रेजर मैकगर्क कैप्टन बन रहे हैं, वाइस कैप्टन तिलक वर्मा बन रहे हैं, यहां पर वाइस कैप्टन ऋषभ पंत बन रहे हैं, यहां पर वाइस कैप्टन ट्राविस हेड बन रहे हैं। यानी कि कोई ना कोई बैट्समैन एक सीवीसी की पारी में आ ही जाते हैं। कौन वो बैट्समैन है जिसको आप आज के इस मैच में कैप्टन एंड वाइस कैप्टन बना सकते हो? साथ ही साथ वो कौन प्लेयर है स्पेशली बॉलिंग सेक्शन से जो इस मैच में सीवीसी बन सकता है, क्योंकि वहां टी नटराजन बन रहे हैं। यहां पर अगर आप देखेंगे तो अक्षर पटेल जो बॉलिंग के पॉइंट देते हुए बन रहा है। तो आज इस मैच में कोई बॉलर है क्या जिसे सीवीसी बनाना चाहिए आपको? और जो भी टीम आप बना करके चलना, सभी टीम के का क्रेडिट जो है वो नब्बे क्रेडिट से कम ही होना चाहिए। मैं हर मैच में रिपीट करता हूं मेरे भाई, यहां पर तीनों मैच जो हुए पिच पर छियासी क्रेडिट, चौरासी क्रेडिट और इक्यासी क्रेडिट में ही बने हैं। तो आप 90 क्रेडिट से कम में टीम बनाना, आपकी टीम यूनिक बनेगी, अच्छी बनेगी। आगे मैं क्रेडिट सेक्शन से भी बताऊंगा कि आज इस मैच में 9 क्रेडिट के कितने प्लेयर, 8 क्रेडिट के कितने प्लेयर किसको ड्रॉप कर सकते हैं, ये सब आपको बताऊंगा। दोस्तों इन तीनों मैच के अंदर ध्यान से देखोगे ना तो एक न एक ओपनर फ्लॉप होता दिख रहा है। इनफैक्ट दोनों ओपनर ध्यान से देखिए, ये दिल्ली और मुंबई का मैच था जहां पर ईशान किशन, रोहित शर्मा दोनों फ्लॉप हुए इस मैच के अंदर, देख सकते हो, गौर से देखिए इस टीम को। उसके बाद गुजरात के साथ जो मैच था इसमें पृथ्वी शॉ केवल ग्यारह रन बनाए, ड्रीम टीम से बाहर। जेक फ्रेजर मैकगर्क भी केवल तेईस ही रन बनाए, ड्रीम टीम में भले आगे लेकिन तेईस ही रन बनाए थे। शुभम गिल केवल छह रन बनाए, यानी कि तीन ओपनर फ्लॉप होते दिख रहे हैं यहां पर, यहां पर दो ओपनर फ्लॉप होते दिख रहे हैं, चार ओपनर होता है ना दोनों टीम मिलाकर के, ध्यान से देखिए। उसके बाद यहां पर वार्नर और पृथ्वी शॉ ये दोनों फ्लॉप हो रहे हैं। तो आज भी हम इस मैच में चार ओपनर में से दो ओपनर पे ड्रॉप करने का रिस्क लेंगे। अब वो दो ओपनर कौन है जिसको ड्रॉप करने का रिस्क लेना आपको बताऊंगा। अब ये क्यों हो रहा है, क्योंकि वेरिएशन यहां पर कराने वाले बॉलर सफल हो जाते हैं, मूवमेंट मिलता दिखाई देता है, नए बॉल से जो भी प्लेयर बॉल करते हैं उनको सफलता मिलती है पेस बॉलर में। यही चीज मैं आपको बताता हुआ दिखूंगा। फिलहाल ये अभी तक का पिच रिपोर्ट है, फाइनल पिच रिपोर्ट मैं TELEGRAM पे देने वाला हूं, तो TELEGRAM से जरूर ज्वाइन करिएगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने इस डोमेन का है TELEGRAM Channel, TELEGRAM पे फाइनल टीम मैं आपको देता हुआ आपको दिखूंगा। चलिए मैं आपको दोस्तों बताता हूं दोनों टीम का कंपैरिजन करके इस पिच बिहेवियर के अकॉर्डिंग। दोनों टीम का कंपैरिजन अगर आप सही से समझ लोगे तो आपकी टीम एक यूनिक टीम आप बना पाओगे, पहले से बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपके पास होगा। जैसे दिल्ली की टीम में हमारे पास जो यहां पर देखो Prithvi Shaw, Jake Fraser McGurk, Abhishek Porel, Shai Hope, Shai Hope, Rishabh Pant, इन पांच प्लेयर में आप ना तीन प्लेयर पे भरोसा कर सकते हो। अगर शे होप पे रिस्क लेके चलेंगे, अभिषेक पोरेल पे भी चलेंगे तो भी तीन प्लेयर हमारे पास ट्रस्टेड मिल जाते हैं। भले डेविड वार्नर अगर खेलेंगे तो यहां से जेक फ्रेजर मैकगर्क तीन नंबर पे आ जाएंगे, फिर Prithvi Shaw David Warner open करने लग जाएंगे, फिर भी तीन चार ऑप्शन टॉप ऑर्डर में हमें मिल जाता है दिल्ली की टीम में। बट राजस्थान की टीम में देखिए चार ऑप्शन आप आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं। कौन? Riyan Parag, Sanju Samson, Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, सभी के सभी परफॉर्मर परफॉर्म करके आ रहे हैं। लेकिन जायसवाल और रियान पराग ये दो बहुत ही क्वेश्चन मार्क वाला सवाल, एक सवाल है दोनों के ऊपर कि क्या इस मैच में भी परफॉर्म करेंगे, और अगर परफॉर्म करेंगे तो क्या इतना रन भी बनाएंगे कि ड्रीम टीम में आ जाए। देखिए दो तरीके की चीजें होती है, एक अभी जो ट्रेंड चल रहा है कि प्लेयर फ्लॉप तो हो रहा है मतलब पंद्रह बीस रन तो बना रहे हैं, यानी कि फ्लॉप हो गए पंद्रह बीस रन बना करके, लेकिन ड्रीम टीम में आ जा रहे हैं। समझ रहे हो? आखिरी मैच जो इस पिच पर हुआ दिल्ली का, जेक फ्रेजर मैकगर्क भी फ्लॉप हुए थे, केवल तेईस रन बनाए थे, लेकिन ड्रीम टीम में आते दिखाई दिए थे। यही चीजें हमें फाइंड आउट करना है कि कौन वो प्लेयर है जो ड्रीम टीम में आ सकते हैं, क्योंकि हम लोग ग्रैंड लीग की टीम बनाने वाले हैं, स्मॉल लीग की नहीं, ये बात ध्यान देना। तो बैटिंग सेक्शन से हमें ना राजस्थान की टीम फेवर कर रही है, लेकिन बॉलिंग की बात अगर मैं करूं तो ध्यान से देखिए यहां पर हमारे पास कौन कौन प्लेयर आ जाते हैं। पहला अक्षर पटेल, उसके बाद कुलदीप यादव, दो ऑप्शन रसिक सलाम, लिजार्ड विलियम्स या फिर ईशांत शर्मा अगर खेल जाए तो, और खलील अहमद। तो यहां पर ना लिजार्ड विलियम्स या ईशांत शर्मा, रसिक सलाम, ये दो ऑप्शन। खलील को भी अगर आप रसिक और खलील में से दोनों में से किसी एक को कंसिडर करेंगे तो भी दो ऑप्शन, और ये दो ऑप्शन काफी इंपॉर्टेंट, ठीक है, स्पिन कैटेगरी से, क्योंकि स्पिन कैटेगरी से इसके लिए यहां पर जो प्लेयर्स हैं उसमें प्लेयर स्ट्रगल करते हैं स्पिन के खिलाफ में, इसके लिए ये दो को कंसिडर कर रहा हूं। चार ऑप्शन दिल्ली की टीम से हमारे पास बॉलिंग ऑप्शन में, लेकिन राजस्थान की टीम भी कम नहीं है, क्योंकि हमारे पास ट्रेंट बोल्ट है, आवेश खान है, यूजी चहल है, संदीप शर्मा, यूजी चहल महंगे साबित हुए थे आखिरी मैच में, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है सभी के सभी। अश्विन है, ऊपर आप आएंगे तो हमारे पास रियान पराग भी पार्ट टाइम बॉलर के तौर पर दिख जाते हैं। बॉलिंग यूनिट भी हमें किसका फेवर कर रहा है, राजस्थान का ही फेवर कर रहा है, ये बात ध्यान देकर के चलना, ठीक है। तो इस हिसाब से इस मैच में राजस्थान फेवर करती दिखेगी। इंपैक्ट के तौर पे जो है ना राजस्थान टीम यूज करेगी चहल को पहले बॉलिंग में, पहले बैटिंग में, बटलर को पहले बॉलिंग में, दिल्ली की टीम यूज करेगी रसिक सलाम को। बाकी इस मैच में हम कॉम्बिनेशन क्या लेने वाले ये चलिए मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों ये हमने देखा कि अभी तक दोनों टीम का परफॉर्मेंस कैसा था, लेकिन दोनों टीम जब आमने सामने होती है तो कैसा परफॉर्मेंस होता है वो देख लेते हैं। जैसे कि अभी जो एक मैच हुआ है दो हज़ार चौबीस के अंदर ही, ये जो टीम बनी थी जब ये दिल्ली और राजस्थान आमने सामने हुई तो नब्बे क्रेडिट की टीम बनी थी, और उस मैच में आप देखो यहां पर वाइस कैप्टन ट्रिस्टन स्टब्स बने थे, कैप्टन रियान पराग बने थे। और स्पिन कैटेगरी से बात करें तो हमारे पास चहल आ गए थे, कुलदीप आ गए थे और अक्षर पटेल आ गए थे, अश्विन आ गए थे। चारों के चारों ऑप्शन ड्रीम टीम में आ गए थे, चारों स्पिन कैटेगरी से प्लेयर। आज इस मैच में भी चारों ऑप्शन है, कौन आने वाले मैंने बताया दो तीन प्लेयर आएंगे, फिर ड्रॉप किसको करेंगे। उसके बाद डेविड वार्नर उस मैच में खेल रहे थे, ऋषभ पंत और सैमसन आए थे, दोनों टीम से एक एक प्लेयर। लेकिन पिछले साल के तीन मैच को देखेंगे दो हज़ार बाईस तेईस के, तो यहां पर आपको दिखेगा कुछ ऐसे प्लेयर जो लगातार परफॉर्म करके आ रहे हैं। जैसे इस पिच पर जब जब मैच हुआ है, जेक फ्रेजर मैकगर्क हर मैच में आया है और एक मैच में कैप्टन भी बने हैं ड्रीम टीम में, ठीक है। तो वैसे ही यहां पर अगर आप देखोगे ध्यान से तो हमें पता चलता है जायसवाल का परफॉर्मेंस हमेशा लगातार आपको देखने को मिलेगा, ऋषभ पंत का परफॉर्मेंस आपको हमेशा दिखेगा, यहां पर देख सकते हो, ठीक है, लगातार आपको दिखाई देगा। बॉलिंग सेक्शन में आएंगे तो चहल का परफॉर्मेंस आपको हर मैच में दिखाई देगा, जो आते ही आते हैं। चहल किसी भी मैच में ड्रीम टीम से बाहर नहीं है, यहां भी है। उसके बाद आप ट्रेंट बोल्ट को देखेंगे, ट्रेंट बोल्ट भी आपको ऑलमोस्ट हर मैच में आते दिखाई देंगे। और फिर एक प्लेयर जो बहुत ही अंडररेटेड प्लेयर है और वो है रविचंद्रन अश्विन, यहां है, फिर यहां है और उसके बाद फिर यहां है और फिर उसके बाद दोस्तों यहां है। जब जब ये दो टीम आपस में मैच खेलती है अश्विन ड्रीम टीम में होते ही है। इस मैच में क्या जगह बनती है और अगर बनती है तो किस इनिंग में लेना है बताऊंगा अभी आपको, चलिए देखते हैं, आगे चलेंगे। और आपको दोस्तों एक, एक दो चीज और बता दूं कि आखिरी मैच जो दोनों टीम ये खेल करके आ रही है उस दोनों टीम का भी ड्रीम टीम का देखेंगे क्रेडिट तो वो नब्बे क्रेडिट से कम है। जैसे कि फील्ड साल्ट के साथ, सॉरी केकेआर के साथ में दिल्ली का जो मैच था उसमें भी सतासी पॉइंट फाइव क्रेडिट में मैच बने थे।
यहां पर देखेंगे ये भी छियासी पॉइंट फाइव के रेट में मैच बना था। तो जब जब ये दो टीम आप, ये दो टीम आपस में मैच खेलती है तब हो, पिच पर जब मैच हो तब हो, आखिरी मैच दोनों टीम का हो, सभी मैच आपको ड्रीम टीम के हिसाब से देखेंगे तो क्रेडिट कम ही दिखाई देगा, नब्बे क्रेडिट से कम। तो अब चलिए दोस्तों एक एक करके सारे प्लेयर के बारे में समझते हैं, लेकिन मैं आपको स्ट्रक्चर बता दूंगा अभी पहले, क्योंकि स्ट्रक्चर काफी इंपॉर्टेंट है। छह प्लेयर विकेट कीपर से है, हम कितने लेकर के जाएंगे और death bowler power play bowler देख लेते हैं और फिर कितने प्लेयर किस टीम से लेंगे ये देख लेते हैं। सो दिल्ली की टीम से सबसे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों तो पावर प्ले के अंदर कौन करेंगे, लिजार्ड विलियम्स या फिर ईशांत शर्मा अगर खेले तो वो, और फिर खलील अहमद। डेथ में कौन करेंगे, यहां से कुलदीप ने किया था आखिरी में, लेकिन ईशांत शर्मा करेंगे अगर वो खेले तो, रसिक दर सलाम करेंगे। पूरे ओवर जो करते दिखेंगे वो कुलदीप यादव ऑलमोस्ट पूरे चार ओवर करेंगे, अक्षर पटेल, रसिक दर सलाम, खलील अहमद, लिजार्ड विलियम्स या फिर ईशांत शर्मा। जो ओवर कटने वाले हैं वो कटेंगे दोस्तों अक्षर पटेल के साथ में खलील अहमद के, ये बात ध्यान देना। बाकी राजस्थान की टीम से बहुत ही ज्यादा सूटेबल और कॉम्पैक्ट बॉलिंग ऑप्शन है, इनका फ्रीक्वेंसी कंप्लीट उतना ही होता है। ये छठे बॉलिंग ऑप्शन का इस्तेमाल जनरली नहीं करते हैं। जैसे इनका देखेंगे तो यहां पर हमारे पास ट्रेंट बोल्ट, आवेश खान, चहल, संदीप शर्मा और रविचंद्रन अश्विन पूरे पूरे चार ओवर बॉलिंग करते दिखेंगे। डेथ में संदीप शर्मा के साथ में ट्रेंट बोल्ट करेंगे, पावर प्ले के अंदर ट्रेंट बोल्ट के साथ में संदीप शर्मा करते दिखाई देंगे। सो अब बात करते हैं दोस्तों स्ट्रक्चर की, जो मैक्सिमम लोग लेके जा रहे हैं, तीन विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, तीन बॉलर के साथ जा रहे हैं। आपको क्या करना, मिनी ग्रैंड लीग की टीम में आप चार बॉलर के साथ जाइए, दो ऑलराउंडर, तीन, दो ही बैट्समैन रखिए। ग्रैंड लीग की टीम में आप एक बैट्समैन के साथ जाइए, दो ऑलराउंडर, पांच बॉलर आपको लेकर के चलने हैं। अब वो एक बैट्समैन कौन होगा आप खुद ब खुद गेस कर लोगे जब मैं सेक्शन वाइज बताऊंगा प्लेयर्स को। तो इस मैच में कौन सी टीम जीतेगी और कितने प्लेयर किस टीम से लेंगे, तो जो भी टीम पहले बैटिंग करे उस टीम के हम छह प्लेयर लेने वाले हैं और पहले बैटिंग करने वाली टीम के चांसेस हाई रहेंगे कि इस मैच को जीतती हुई आपको दिखाई देगी। बाकी दोस्तों इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन हम करेंगे बैटिंग और बॉलिंग से, बैटिंग में शामिल होंगे विकेट कीपिंग ऑप्शन भी, विकेट कीपिंग ऑप्शन। अब चलिए मैं आपको शुरू में ही बताया था कि आपको एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट खेलने का ऑफर बताने वाला हूं। कैसे मिलेगा आपको, इतना सारा रिसर्च के बाद आपको वहीं पर टीम बनानी है, कुछ भी नहीं करना। My11Circle के एप्लीकेशन का लिंक दिया हूं मैं डिस्क्रिप्शन में, पिन कमेंट में, जाइए पहले डाउनलोड करिए और रजिस्टर करिए। रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अगर आप आएंगे मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने तो आपकी एंट्री फी केवल एक रुपये होगी और आप वो एंट्री फी में एक रुपए में पांच पांच टीम लगा सकोगे, यानी केवल पांच रुपए में आपको मिलेगा पांच मेगा टीम। जहां पचास उनचास रुपए खर्च करते हो, ढाई सौ रुपए लग जाएंगे आपको पांच मेगा कॉन्टेस्ट लगाने में। और ये जो मेगा कॉन्टेस्ट है ये मामूली मेगा कॉन्टेस्ट नहीं है, ये मेगा कॉन्टेस्ट जहां पर पहला प्राइस ही शुरू होता है एक करोड़ से और इसके आगे और बड़े बड़े प्राइजेस जाते हैं। और आप सब हमारे स्पेशल यूजर हो, पहली बार deposit अगर करने वाले हो बस हमारा कोड यूज कर लेना मेरे भाई, logical twenty. Logical twenty code use करने के बाद आपको मिलेंगे बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश। अब ये क्या चीज है मैं बताता हूं, देखिए यहां पर अगर आप ये कोड यूज करोगे deposit करते टाइम और अगर आप कोड यूज करने के बाद हजार रुपए भी डालोगे तो मिलेंगे बारह सौ रुपए, 500 डालोगे मिलेंगे 600 रुपए, 200 डालोगे मिलेंगे 240 रुपए। इतना बड़ा ऑफर मेरे हिसाब से कोई भी फैंटेसी एप्लीकेशन नहीं दे रही है। deposit पे रियल कैश बोनस आपको मिल रहा है, 1500 का बोनस आपको मिलेगा My11Circle पे पहली बार अगर यूज करोगे तो। और ये मेरे लिंक से एक्टिवेट होगा मेरे स्पेशल सब्सक्राइबर के लिए, जाकर के डाउनलोड करिए। और मैं तो कहूंगा 5 मेगा कॉन्टेस्ट का ऑफर है, अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर हो, खेल रहे हो ना, तो फैमिली में किसी का फोन उठाइए, ब्रदर का, सिस्टर का, किसी का भी, वहां पर रजिस्टर करिए और फिर deposit करिए। हजार रुपए मैं कहूंगा deposit करने के लिए, क्योंकि वहां पे हमें टीम लगानी है। अभी और भी मैचेस है जहां पर बारह सौ रुपए लगा के आपको इजीली वन सीआर वाला कॉन्टेस्ट खेलने का मौका मिलेगा। और ये पांच टीम मिस नहीं करना, मैं तो कहूंगा जितने भी प्रेडिक्शन मैं देने वाला हूं सभी को फॉलो करिए और एक अच्छी खासी रिस्क लेकर के टीम जरूर लगाइए वहां पे, क्योंकि वहां भी वन सीआर का ही फर्स्ट प्राइज है। विकेट कीपर से देखना शुरू करते हैं किसे हम लेने वाले हैं और इसके बाद हम क्रेडिट पे आएंगे। क्रेडिट पर जब मैं आऊंगा तो आपको और अच्छे से समझते हुए चलना है। फिलहाल यहां से ओवरव्यू लेते चलिए कि किसे हम लेकर के चलेंगे। पहले हमारे पास जो ऑप्शन है वो ऋषभ पंत का है, शे होप का है और अभिषेक पोरेल का है। अभिषेक पोरेल तीन नंबर पे खेलते हैं, सिलेक्शन बहुत कम है। ये खिलाड़ी इस मैच में हो सकते हैं बेहतरीन ट्रम्प कार्ड प्लेयर, क्योंकि ये टेक्निकल बैट्समैन है, क्लासिकल अंदाज में खेलते हैं, बढ़िया खेलना जानते हैं और जब भी टेक्निकल बैट्समैन होते हैं ऐसे पिचेस पे, हाईली बैटिंग फ्रेंडली पिच पे रन बना करके जाते हैं। इस मैच में जब दिल्ली सेकंड बैटिंग करेगी तो आपको इनको बैक करके जरूर चलना है। वही बात करें शे होप की, तो देखिए यहां पर जो मैचेस हुए हैं ना, उसमें दो मैच के अंदर शे होप, अभिषेक पोरेल और फिर आ, क्या कहते हैं उसको, ऋषभ पंत या सैमसन मेरे ख्याल से, ये तीन प्लेयर आते दिखाई दिए हैं इस मैच में। अगर आप एक रिस्क टेकर हो और आप एक अभिषेक पोरेल को बैक कर रहे हो और यहां से ऋषभ पंत को भी, तो फिर शे होप पे रिस्क लेके चलना है आपको ड्रॉप करने का। हालांकि प्लेयर ठीक है, हार्ड हिटर बैट्समैन है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपको स्पिन कैटेगरी से, चाहे वो चहल हो चाहे अश्विन हो, इनका विकेट लेते आपको दिखाई देंगे। चार नंबर पे आते हैं, that is why. वहीं पर बात करें ऋषभ पंत की, बेहतरीन खिलाड़ी, विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा, आपको बैक करना चाहिए। और मैं तो कहूंगा पहले बैटिंग हो तो ईजिली आप यहां से इनको कवर करके जरूर चलिए। राजस्थान की टीम से हमारे पास दो ऑप्शन है, संजू सैमसन, जॉश बटलर। दोनों के दोनों प्लेयर आखिरी मैच में डक पे आउट होकर के आ रहे हैं और उससे पहले दोनों प्लेयर बढ़िया परफॉर्म करके आ रहे हैं। ये इस मैच के अंदर मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं, विकेट कीपिंग का बैकअप चूंकि संजू सैमसन के साथ है, ठीक है, तो आप सैमसन को अपनी टीम में बाय डिफॉल्ट फिक्स लेके जा सकते हो, क्योंकि ये खिलाड़ी भी मिडिल ओवर में आकर के रन बना करके जाएंगे। वहीं पर बटलर की अगर मैं बात करूं तो इनको अपनी टीम में सेकंड बैटिंग के अंदर जब राजस्थान की आए सेकंड बैट, तो आप इनको कवर करके चलिए, ये बात ध्यान देना, क्योंकि ये ना आते ओपनिंग है एंड फिर यहां पर जैसा कि मैंने बताया कि एक नया ओपनर फ्लॉप होता दिखाई दे सकता है, इसके लिए आप इनको सेकंड बैटिंग में प्रेफर करके चल सकते हो। बैटिंग से अगर मैं बात करूं, यहां पर देखते हैं, सॉरी विकेट कीपर में हमारे पास एक और प्लेयर है कुछ कुमार कुशागरा। प्लेयर अच्छे बट मिडिल ऑर्डर से भी नीचे खेलने आते हैं, बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे, तो आप इनको छोड़ के ही चलिएगा, वो ज्यादा सेफ ऑप्शन रहता हुआ दिखाई नहीं दे। बैटिंग सेक्शन से बात करते हैं, दिल्ली की टीम से हमारे पास सबसे पहले पृथ्वी शॉ का ऑप्शन है। अब ये खेलेंगे तो लंबा खेलेंगे, अदरवाइज फ्लॉप हो जाएंगे। तो जब आप अपनी टीम में रखना तो एज ए वॉइस कैप्टन लेकर के जाना, इनको वॉइस कैप्टन लेकर के जाना, नहीं तो सीधा सीधा सभी टीम में ड्रॉप करते चलना, ये बात ध्यान देकर के चलना। और लेना भी तो पहले बैटिंग में केवल आप लेकर के जाना, ज्यादातर केस के अंदर वहीं परफॉर्म करते दिखेंगे। जेक फ्रेगर मैकगर्क आपकी टीम में फिक्स होना चाहिए। उसका रीजन सबसे बड़ा ये है कि ये दो ओवर भी टिक जाएंगे ना तो आपको इतना स्कोर बना देंगे कि ड्रीम टीम में आ जाए, यानी कि ट्वेंटी प्लस स्कोर पर भी ये ड्रीम टीम में आते दिखाई देते हैं। मैंने प्रूफ भी दिया है, तेईस रन बना करके ड्रीम टीम में आ जाते हैं, तो इसीलिए इनको फिक्स रखना है। सवाल यह रहेगा कि सीवीसी करे या नहीं करे, आगे बताऊंगा। ट्रिस्टन स्टब्स एक बेहतरीन हार्ड हिटर बैट्समैन है। अगर अपनी टीम से दिल्ली की टीम में आप शे होप और फिर आ, क्या कहते हैं उसको ऋषभ पंत दोनों को ड्रॉप कर रहे हो, तो अब ट्रिस्टन स्टब्स को आपको बैक करना है, और वो भी आप अपनी टीम में सेकंड बैटिंग में बैक करके चलिए। अगर इनको मौका मिलता है दो ढाई ओवर भी खेलने का, यानी कि टोटल टोटल पंद्रह बीस बॉल भी खेलने का, तो ये इजीली ड्रीम टीम में आने का दमखम रखते हैं। बात करते हैं यशस्वी जायसवाल की, वर्ल्ड क्लास बैटर है। इनका जरा रिसेंट फॉर्म देखिए, यहां पर ना आपको केवल दो मैच ऐसा दिखेगा आखिरी के कुछ मैच के अंदर जहां पर ये बढ़िया रन बनाते नहीं दिखे, वो भी एक मैच में ड्रीम टीम से बाहर थे, बाकी पांच में चार मैच में ड्रीम टीम में है। चांसेस हाई रहेंगे कि आज भी ये ड्रीम टीम में आ जाए, रन बना करके जाए। लेकिन यही है कि इनको सवाल ये रहेगा कि सीवीसी करे या ना करे। पहली चीज तो अगर आप एक हाईली रिस्क टेकर हो तो इनको ड्रॉप करके जैस बटलर को बैक करके चलना, ठीक है। और अगर ये आते हैं और बटलर भी आते हैं, ठीक है, ड्रीम टीम के अंदर ये और बटलर दोनों आते हैं, तो दिल्ली के एक ओपनर आपको फ्लॉप होते दिखाई देंगे। वहां से एक ओपनर, मतलब चारों ओपनर में आपको कम से कम दो ओपनर पर रिस्क लेकर के जरूर चलना है, या फिर एक ओपनर तो आपकी टीम से ड्रॉप होने चाहिए। ये डेटा हमें बता रहा है, अनटिल एनालिस्ट के कुछ अनएक्सपेक्टेड हो जाए। हम अपनी टीम डेटा के बिहाफ पे बनाते तो इसके हिसाब से। तो जायसवाल पे अगर आप एक रिस्क टेकर हो तो ड्रॉप करने का रिस्क लेके चलिए और फिर बटलर को बैक करके चलिए। वहीं पर बात करें शिमरॉन हिटमायर की, अब हिटमायर और रोमन पवेल और ध्रुव जुरेल, सॉरी हिटमायर और रोमन पवेल, हाँ सॉरी हिटमायर है और रोमन पवेल है और ध्रुव जुरेल है, ये तीन ऑप्शन मिडिल ऑर्डर में राजस्थान की टीम में बड़ा कंफ्यूजन वाला है कि हम किसको लें, ये बड़ा कंफ्यूजन है। तो आज इस मैच में हेटमायर और ध्रुव जुरेल किसी एक के साथ जाइए, डिफरेंशियल लेकर के जाना, किसी भी एक के साथ आपको जाना जरूर है। मेरे हिसाब से इस मैच में जो मैं ज्यादा दिखाई दूंगा वो शायद हेटमायर के साथ जाऊं, क्योंकि थोड़ा ऊपर भी आते हैं एंड चांसेस भी रहेंगे, अगर एक ओपनर फ्लॉप होता है तो उनको मौका मिलेगा, वो अच्छा करके जाए, ये बात ध्यान देना। और वहीं पर ध्रुव जुरेल भी बढ़िया खिलाड़ी है, स्टेबिलिटी उनके अंदर ज्यादा है, यहां पर इनके अंदर स्टेबिलिटी ज्यादा है। तो अगर आप एक रिस्क टेकर हो, चूंकि हार्ड हिटर बैट्समैन है, दिल्ली का पिच है और यहां पर ना स्पिन होंगे सामने, स्पिनर सामने होंगे, कुलदीप यादव आपको सामने होते दिखेंगे इन दोनों बैट्समैन के सामने, हिटमायर और रोमन पवेल के सामने, और कुलदीप होंगे और उसके बाद अक्षर पटेल होंगे। वहां पे चांसेस रहेंगे कि शायद वो आउट हो जाए पंद्रह बारह पंद्रह रन बना करके, तब ध्रुव जुरेल ड्रीम टीम में आते दिखाई देंगे। तो इस तरीके से ही हमें यहां पर इन तीनों प्लेयर के सिलेक्शन में वेरिएशन करना है, उलट फेर करना है, ये काम करके चलना। चांसेस हाई रहेंगे कि आज इस मैच में हिटमायर आ जाए या फिर हिटमायर और वो दोनों ड्रॉप होकर के ध्रुव जुरेल आ जाए। बाकी जीएल के ट्रम्प प्लेयर में कौन होंगे आगे बताऊंगा। ऑलराउंडर से मैंने एक ही प्लेयर बताया है स्ट्रक्चर में, किसको लेंगे, अक्षर पटेल। स्पिन कैटेगरी के साथ बेहतरीन ऑप्शन हो जाते हैं जिन्हें आपको बैक करना चाहिए। पहले बैटिंग हो तो आप आराम से कवर करके चलिए। रियान पराग पे आपको रिस्क लेके चलना है, बॉलिंग भी पार्ट टाइम ही करते हैं, ठीक है, और ये अपने जिस एवरेज के साथ चल रहे थे वहां पर काफी ऊपर चल रहे हैं, जैसा कि इनका डेटा भी देख सकते हो। तो इस मैच में चांसेस रहेंगे कि ये शायद आपको परफॉर्म करके ना दे और शायद फ्लॉप होते दिखाई दे। अगर आप राजस्थान के दोनों ओपनर के साथ जा रहे हैं तब तो सीधे सीधे आपको ड्रॉप करके चलना है। अगर आप एक ओपनर के साथ जा रहे हैं और अगर आप इनको लेना भी हो तो सेकंड बैटिंग जब आए तब आप इनको लेकर के जा सकते हो। वही बात करते हैं दोस्तों, अगर अपनी टीम के अंदर आप अपनी टीम में अगर आप एक ओपनर राजस्थान की टीम से ड्रॉप कर रहे हो और रियान पराग भी ड्रॉप कर रहे हो तो आप ना रविचंद्रन अश्विन को यहां से बैक कर लेना, अपनी टीम में बाय डिफॉल्ट फिक्स ले लेना। लेकिन अगर एक ओपनर, ओपनर को ड्रॉप करके इन्हें यहां से सेकंड बैटिंग में लेकर के जा रहे हो तो आपको क्या करना है, रविचंद्रन अश्विन को सेकंड बॉलिंग में जरूर कवर करना है। चांसेस हाई रहेंगे, जैसा कि जब जब ये दो टीम आपसे आमने सामने होती है अश्विन ड्रीम टीम में आते ही है। आ, किसी भी सिनेरियो में आपको इस मैच में भी अश्विन के चांसेस रहेंगे कि वो आ सकते हैं, क्योंकि बैटिंग आ जाती है तो वहां भी बढ़िया करते हैं, और जो मैंने सिनेरियो बताया वहां पर हो सकता है उनकी बैटिंग भी आ जाए उसके सिनेरियो में। बॉलिंग से हम किसको लेंगे ध्यान से समझते चलिए। दिल्ली की टीम में सबसे पहले हमारे पास कुलदीप यादव का ऑप्शन है, डेफिनेटली ड्रॉप ड्रॉपेबल प्लेयर नहीं है, आपको बैक करना चाहिए, अपनी टीम में लेकर के जाइए, पहली चीज। उसके बाद क्योंकि इनका फ्रीक्वेंसी देखिए ये विकेटलेस जा रहे हैं, इस मैच में चांसेस रहेंगे कि विकेट लेके जाए। सेकंड बॉलिंग हो तो बिल्कुल मिस नहीं करना। बात करें रसिक दर सलाम की, सिलेक्शन बहुत कम है बट प्लेयर बहुत क्वालिटी वाले हैं, कभी भी आपको बंडल से विकेट निकाल सकते हैं। लेकिन इस मैच में अगर ईशांत शर्मा खेलते हैं तो आप इस प्लेयर पर रिस्क भी लेके चल सकते हो ड्रॉप करने का। और तब जब ईशांत ईशांत शर्मा खेलेंगे तो अगर डेविड वार्नर रहेंगे तो लिजार्ड विलियम्स भी खेलेंगे, और हो सकता है रसिक दर सलाम की जगह ही ईशांत शर्मा खेल जाए, और अगर लिजार्ड विलियम्स की जगह ईशांत शर्मा खेलेंगे तो भी वो इंपॉर्टेंट रहेंगे। ईशांत शर्मा खेलेंगे तो बाय डिफॉल्ट फिक्स लेना, अदरवाइज लिजार्ड विलियम्स को पहले बॉलिंग में आप कवर करके चलिएगा। बात करें दिल्ली की टीम से एक और बॉलर की, और वो है हमारे पास खलील अहमद। बहुत ही कमाल के प्लेयर है, लेकिन विकेट लेने में बहुत ज्यादा सफल नहीं हो पाए हैं। तो इस मैच में आपको अपनी टीम में खलील और लिजार्ड में किसी एक के साथ जाना चाहिए, रसिक दर सलाम में खलील में किसी एक के साथ जाना चाहिए, ये बात ध्यान देना। तो दो ऐसे प्लेयर जिनको एक साथ नहीं लेना, आगे मैं बताने वाला हूं, वहां और क्लैरिटी मिल जाएगा। फिलहाल अगर आपको खलील को लेना हो तो आपने पहले बॉलिंग में लेकर के जाइए, पहले बॉलिंग में काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, जहां पर फ्रेश पिच होता रहता दिखाई देगा और फिर वहां पर ना यह आपको विकेट भी निकालने में सफल हो पाएंगे। बात करते हैं राजस्थान की टीम से। राजस्थान की टीम में काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, ध्यान से समझिए, जिन्हें आपको कवर करना है। पहले प्लेयर जो हमारे पास है वो है ट्रेंट बोल्ट। पावर प्ले में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी, आराम से कवर करिए, पहले बॉलिंग हो तो आपको कवर करना है, पहले बॉलिंग में लेकर के जाना। लेकिन अगर टीम में अपनी आप ले रहे हो संदीप शर्मा को, यहां से संदीप शर्मा अगर आपकी टीम में बैक होंगे, क्योंकि मैं संदीप शर्मा को बाय डिफॉल्ट फिक्स लेके जाऊंगा, तो किसी एक दो टीम के अंदर आपको ट्रेंट बोल्ट पे रिस्क लेके चलना है ड्रॉप करने का, क्योंकि पावर प्ले में हो सकता है संदीप शर्मा विकेट लेने में सफल हो जाए। हालांकि ट्रेंट बोल्ट डेथ में भी बॉलिंग करते हैं और चांसेस हाई रहेंगे कि डेथ में विकेट मिले, तो फिर हो सकता है कि ये दोनों प्लेयर ड्रीम टीम में आ जाए, ठीक है, ये बात ध्यान देना। फिर वहां पर ना आवेश खान को ड्रॉप करके आपको चलना है अगर आप उन दोनों को लेकर चल रहे हो, लेकिन एक प्लेयर को लेना तो आवेश खान को पहले बॉलिंग में आपको लेकर के जरूर जाना है, ये बात ध्यान देना। आवेश खान पहले बॉलिंग में मस्ट है पिक, लगातार विकेट लेके आ रहे हैं। आखिरी मैच में तो ट्रेंट बोल्ट तो भी विकेट लेने में सफल नहीं पाए, लेकिन डेफिनेटली आपको कवर करना है। यूजी चहल लगातार हर मैच में इस पिच पर जब जब मैच होता है ड्रीम टीम में रहते हैं, फिक्स लेके जाना किसी भी सूरत में, या आपको डेफिनेटली विकेट लेने में सफल होते दिखेंगे, क्योंकि पिछला दो मैच ऐसा गया है जहां पर विकेट इनको मिला नहीं। ये मैच बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पिछले मैच में तो पिटाई भी हो गई थी। अब मैं दोस्तों क्रेडिट के हिसाब से समझाता हुआ चलता हूं कि किसे हम अपनी टीम में लेने वाले हैं। अब क्रेडिट क्या चीज है, हमारी लगातार जो वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा, हम कोशिश करते हैं कि नब्बे क्रेडिट से कम में अपनी टीम बनाए। इससे हमें आइडिया हो जाता है दोस्तों कि हमारी हमारी टीम यूनिक बनेगी या नहीं बनेगी, क्योंकि हर एक ड्रीम टीम नब्बे क्रेडिट से कम में ही बनता दिखाई देता है। इस मैच में भी नौ क्रेडिट के जो पांच प्लेयर आज इस मैच में खेल रहे हैं उसमें से तीन प्लेयर या चार प्लेयर ही हम लेकर के जाएंगे अपनी टीम में। साढ़े आठ क्रेडिट का आज पांच प्लेयर खेल रहे हैं, हम लेंगे तीन प्लेयर। आठ क्रेडिट का आज इस मैच में खेल रहे हैं दो प्लेयर, एक प्लेयर लेंगे उसमें से। साढ़े सात क्रेडिट के छह प्लेयर है उसमें से तीन प्लेयर लेंगे हम, और सात क्रेडिट के एक प्लेयर है, एक प्लेयर लेंगे। साढ़े छह क्रेडिट के एक प्लेयर है, छह क्रेडिट के एक है, साढ़े पांच के एक है, पांच के एक है। चलिए बताना शुरू करता हूं कि किस तरीके से आपको रिस्क लेकर के चलना है। जैसे कि नौ क्रेडिट के जो प्लेयर हमारे पास पांच, इसमें से आपको कम से कम आपको तीन प्लेयर लेकर के जाना है। तीन प्लेयर लेकर के जाइए, तीन से ज्यादा ट्राई करना नहीं लेने का। फिर ड्रॉप किसको करोगे बताता हूं मैं आपको। ऋषभ पंत है, सैमसन है, बटलर है, कुलदीप है, चहल है। किसी को ड्रॉप करने का मन नहीं करेगा, बट चहल को आप यहां से फिक्स रख सकते हो, कुलदीप को यहां से आप फिक्स रख सकते हो। जो रिस्क लेना है वो यहीं से लेना है। सैमसन, बटलर, ऋषभ पंत, ये बात ध्यान देना। ऋषभ पंत हो, बटलर हो, सैमसन हो, यहां से रिस्क लेकर के चलिए, क्योंकि वो दो प्लेयर आपको विकेट लेने में सफल हो सकते हैं। आज इस मैच में साढ़े आठ क्रेडिट के पांच प्लेयर है, इसमें ट्रिस्टन स्टब्स है, जायसवाल है, रियान पराग है, अक्षर पटेल है, बोल्ट है। मेरे हिसाब से जो रिस्क लेना चाहिए आपको जायसवाल पे लेना चाहिए, रियान पराग पे लेना चाहिए, अक्षर पटेल को बैक करिए, ट्रेंट बोल्ट को बैक करिए और ट्रिस्टन स्टब्स को भी बैक करना चाहिए आपको, ठीक है। एक एक्स्ट्रा बॉलर को अगर आपको ड्रॉप करना है तो वो आप अक्षर पटेल या फिर बोल्ट में भी रिस्क ले सकते हो। आठ क्रेडिट के दो प्लेयर है, संदीप शर्मा, खलील अहमद। खलील को ड्रॉप करके संदीप के साथ जाइए आप यहां से। साढ़े सात क्रेडिट के यहां पर पांच छह प्लेयर हैं, जिसमें अश्विन है, आवेश खान है, मैकगर्क है, पृथ्वी शॉ है, रोमन पवेल है, हिटमायर है। मैकगर्क को फिक्स रखिए यहां से, ठीक है। पृथ्वी शॉ और रोमन पवेल। अब देखिए यहां पर रोमन पवेल और पृथ्वी शॉ दोनों ही उसी काइंड ऑफ प्लेयर है, कभी भी आउट हो सकते हैं, इन दोनों पे रिस्क लिया जा सकता है। हिटमायर, ये तीन प्लेयर ऐसे हैं जिन पे रिस्क लिया जा सकता है। बाकी यहाँ पर आवेश और रविचंद्रन अश्विन है, मैकगर्क को बैक कर सकते हो, अश्विन को बैक कर सकते हो, आवेश खान की पहले बॉलिंग हो तो बैक करना, और फिर यहां से एक प्लेयर को किसी पे आप लेकर के जा सकते हो अपनी टीम में, बाकी दो पे रिस्क ले सकते हो। बाकी दोस्तों आगे जो प्लेयर्स है उसमें शे होप है, ध्रुव जुरेल है, रसिक दर सलाम है, कुमार कुशाग्रा है। इन चार में से एक प्लेयर हो सकता है ड्रीम टीम में आ जाए। अब वो शे होप हो, ध्रुव जुरेल हो, रसिक सलाम हो, यही कुमार कुशाग्रा के चांसेस बहुत कम है। शे होप भी आ सकते हैं अगर सेकंड बैटिंग आती है और फिर टॉप ऑर्डर में एक प्लेयर को ड्रॉप करो अगर आप राजस्थान शे होप क्या कहते हैं उसको दिल्ली की टीम से। वहीं पर ध्रुव जुरेल आ सकते हैं, ठीक है, अगर राजस्थान की टीम में टॉप ऑर्डर में एक प्लेयर को ड्रॉप करो, रियान पराग को ड्रॉप करो, फिर यहाँ पर शिमरॉन हिटमायर क्या कहते हैं उसको, शिमरॉन हिटमायर हो गया, रोमन पवेल हो गया और ध्रुव जुरेल, इसमें से आपको ये ध्रुव जुरेल आते यहाँ से दिखाई देंगे। ओवरऑल जो हमारा मकसद है ये बताने का वो ये है कि नब्बे क्रेडिट से हम कम में टीम बना करके चले। अब ये मैथ्स आप लोग कर रहे हैं ना, कॉपी पेन बैट लेकर के बैठना, ये सभी चीज नोट डाउन करके उसके बाद आप ये इजीली कर सकते हो और आपकी कॉम्बिनेशन अच्छी खासी बन जाएगी तीन चार टीम की।
ग्रैंड लीग के ट्रंप प्लेयर आज इस मैच में जो होंगे वो होंगे ईशांत शर्मा। अगर खेले तो अभिषेक पोरेल टॉप ऑर्डर में आते हैं, बेहतरीन बैटिंग करते हैं, क्लासिकल बल्लेबाज है, टेक्निकल बल्लेबाज पृथ्वी शॉ, रसिकदार सलाम और आवेश खान। ये बात ध्यान देकर के चलना। पृथ्वी शॉ इसलिए ट्रंप होंगे क्योंकि टिकेंगे तो बहुत लंबा खेल के जाएंगे। ड्रॉप किसे करना है? कुमार कुशागरा को करके चलिए। अश्विन को मैंने ड्रॉप में दिया जरूर है, बट लगातार टीम टीम में आते हैं, ये काम करके चलिएगा। अब अश्विन को जब आप ड्रॉप करें तो आपकी टीम में रियान पराग भी होने चाहिए। ध्रुव जुरेल हो सकते हैं इस मैच में ड्रॉप करके चल सकते हो, लेकिन जब आप इनको ड्रॉप करना तो आपने क्या करना, अपनी टीम में शिमरॉन हिटमायर और रोमन पवेल दोनों में से किसी एक के साथ जाना। हिटमायर और रोमन पवेल में किसी एक के ड्रॉप करके चलना। बटलर जायसवाल में किसी एक को ड्रॉप करिए, पृथ्वी शॉ मैकगर्क में किसी एक को ड्रॉप करिए। अगर डेविड वार्नर खेलते हैं, ठीक है, डेविड वार्नर खेलेंगे तो उनके साथ ओपन करते दिखाई देंगे पृथ्वी शॉ, तो भी आपको एक प्लेयर को ड्रॉप करके चलना है इन दोनों ओपनर में से। शे होप को पहले बैटिंग में कवर किया जा सकता है, ठीक है, वहीं पर जायसवाल और फिर यहां पर सॉरी शे होप को यहां पर सेकेंड बैटिंग में मैंने बताया सेकंड बैटिंग में कवर किया जा सकता है। जायसवाल और रियान पराग में भी आप एक प्लेयर पे रिस्क लेकर के जरूर चलिएगा। बाकी हमारी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन कौन है वो मैं आपको बता देता हूं। अब यहां पर कैप्टन वाइस कैप्टन बताऊं उससे पहले आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा इस मैच में अभी तक जो कैप्टन वाइस कैप्टन बन चुके हैं वो सारे प्लेयर आप पढ़ सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिलहाल इस मैच के जो कैप्टन वाइस कैप्टन है वो दोस्तों जेक फ्रेजर मैकगर्क को वीसी बना करके चलिए। बटलर के चांसेस रहेंगे कि इस मैच में सीवीसी की पारी खेल जाए, पिच भी वैसा है रन बनाने जैसा। सैमसन की पारी सैमसन की पारी आनी बाकी है, वो आ सकता है। संदीप शर्मा और चहल को अपनी टीम में जरूर बैक करिए। संदीप को पहले बॉलिंग में डेफिनेटली सीवीसी में ट्राई किया जा सकता है। ईशांत अगर खेले तो वो हो सकते हैं ड्रीम टीम के सीवीसी, और फिर ट्रिस्टन स्टब्स भी ड्रीम टीम के वाइस कैप्टनसी में आ सकते हैं। ये है ग्रैंड लीग के बेहतरीन सीवीसी ऑप्शंस। बाकी हमारी टीम में जो हमारा फिक्स प्लेयर होने वाले हैं वो McGurk, Pant, Buttler, Sandeep, Chahal, Stubbs, Ishant अगर खेलते हैं तो। दो ऐसे खिलाड़ी जिनको एक साथ अपनी टीम में नहीं लेना है आपको, वो दोस्तों पोरेल और शे होप को एक साथ नहीं लेकर के जाना, ऋषभ पंत कुलदीप को एक साथ नहीं लेके जाना। Due to credit management, credit को मैनेज करने के हिसाब से ऋषभ पंत कुलदीप को मैं यहां पर दे रहा हूं। हालांकि ये बहुत रिस्क हो जाएगा, अगर आप एक रिस्क टेकर हो तभी ट्राई करना। जायसवाल बटलर ये भी रिस्क होगा, बट रिस्क टेकर हो तो ट्राई करना। संदीप और बोल्ट को भी एक साथ अपनी टीम में नहीं रखना, ये अगेन एक रिस्की ऑप्शन है, लेकिन ये जरूर करके चलना क्योंकि चांसेस ज्यादा रहेंगे कि दोनों में से किसी एक को विकेट मिले। अगर मिलता है तो पावर प्ले में भी आपको एक ओपनर फ्लॉप होता दिखाई देगा दिल्ली की टीम से, और उसके बाद डेथ में भी आपको अच्छा खासा विकेट मिलते दिखाई देंगे इस मैच में। फिर पांच विकेट, पांच बॉलर इजिली ड्रीम टीम में आते दिखाई देंगे। उसके बाद कुलदीप और अक्षर को भी एक साथ अपनी टीम में नहीं रखना, हिटमायर पवेल को एक साथ नहीं रखना, ध्रुव जुरेल, हिटमायर पवेल ध्रुव जुरेल कोई एक प्लेयर बढ़िया करते दिखाई आपको इस मैच में दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, लाइक जरूर करना। Wish you all the best. Telegram पे आइए, Telegram पे मिलते हैं।